दोस्तों आप अगर कोई Samsung Galaxy S twenty one F user है या फिर दूसरा कोई Samsung का डिवाइस यूज़ कर रहे हैं जिसमें आपको Good Lock का एप्लीकेशन का सपोर्ट देखने को मिलता है, तो Good Lock एप्लीकेशन यूज़ करके आप अपना जो साउंड पैनल है, volume panel है, उसको अंधाधुन Customize कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो वॉल्यूम बार है, वॉल्यूम बार का जो ग्राफिक्स है बहुत ही अच्छा आपको ग्राफिक्स देखने को मिलता है। तो इस तरह से राउंड करके भी आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। volume panel का जो लेआउट है उसको आप राउंड कर सकते हैं, बहुत ही कूल लगता है। इसमें आपको 10 एनिमेशन देखने को मिलता है, तो वो टोटल 10 एनिमेशन को आप अगर यूज़ करेंगे तो आपको बहुत ही नेक्स्ट लेवल एक Customisation का ऑप्शन देखने को मिलता है volume panel के अंदर। तो ये जो volume panel का Customisation है, इस Customisation को आप अपने फ़ोन में कैसे करेंगे वो आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो मेरा नाम है इमरान, आप देख रहे हैं inyle tech. तो आइए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो volume panel को Customize करने के लिए आप अपना Samsung डिवाइस में Good Lock एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे और उसके बाद लाइफ ऑफ के ऑप्शन में जाके यहाँ पे लाइफ ऑफ के ऊपर टैप करके आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके आएंगे तो आपको sound assistant नाम का एक मॉड्यूल देखने को मिलेगा। तो इसको आपको डाउनलोड करना है। तो डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलता है, customize volume panel आपको देखने को मिलता है। तो इसको आपको पहले ऑन करना है। आप अगर इसको ऑन करेंगे तो आपका जो volume panel एक ही दिखाता है वो मल्टीपल दिखाएगा, अलग-अलग ऑप्शन में अलग-अलग आपको देखने को मिलेगा। तो आपको अलार्म में, रिंगटोन में, मीडिया में अलग-अलग volume panel देखने को मिलेगा। मतलब आप एक साथ एक जगह पे इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो volume panel को ग्राफिकल करने के लिए, बहुत सारा कलरफुल करने के लिए आपको make your own volume panel colours इसके ऊपर टैप करना है। और टैप करने के बाद आपको यहाँ पे पहले थीम देखने को मिलता था, टोटल आपको यहाँ पे इतना सारा थीम देखने को मिलता था। तो अभी रिसेंट अपडेट में इसमें flex ui को ऐड किया गया है। तो flex ui को यूज़ करके आप इस volume panel को अंधाधुन Customize कर सकते हैं। देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे ग्राफिकल के अंदर बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलता है, बहुत सारा कलर देखने को मिलता है। तो आप यहाँ पे लंबा कर सकते हैं और राउंड भी कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे बहुत सारा कलर देखने को मिलता है, ये कलर आप चूज़ कर सकते हैं। तो इसको चूज करके नीचे जो टेक्सचर है, टेक्सचर आपको मेश और एक्रिलिक दोनों देखने को मिलता है। तो मेश और एक्रिलिक में आपको दोनों कलर देखने को मिलता है। तो ये मेश में आपको थोड़ा सा कम कलर देखने को मिलता है और एक्रिलिक में थोड़ा सा ज़्यादा कलर देखने को मिलता है। ये आपका volume panel का टेक्सचर हो गया। और टेक्सचर के बाद आपको कंट्रोल टाइप भी आपको दो देखने को मिलता है, यहाँ पे बार और नॉब देखने को मिलता है। तो आप अगर नॉब कर देंगे तो ये राउंड हो जाएगा और आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं ऐसे। और उसके बाद इसका जो शेप है, शेप को छोटा या फिर बड़ा करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आप अगर छोटा कर देंगे तो यहाँ से छोटा हो जाएगा और आप अगर बड़ा चूज़ करेंगे तो आपका volume panel बड़ा दिखेगा। तो आप ऐसे बार टाइप या फिर नॉब टाइप दोनों में कुछ भी रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो volume panel का Customisation का ऑप्शन है, आपको बहुत सारा अंधाधुन Customisation का ऑप्शन देखने को मिलता है। फिलहाल आपको 10 लाइटिंग इफेक्ट देखने को मिलता है बार या फिर नॉब में। तो आप इन सारों में से कुछ भी चूज करके रख सकते हैं और आप अपना volume panel को Customize कर सकते हैं।
और भी बहुत सारा ऑप्शन आपको sound assistant के अंदर देखने को मिलता है। इसके बारे में एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, उसमें मैं आपको समझा दूंगा कि आपको कौन-कौन सा ऑप्शन क्या-क्या काम में आ सकता है और इसको आप कैसे काम में लेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइए और आपके मन में अगर कोई सवाल सुझाव क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय।